साख, हम अपनी आवशक्ता की अनेक वस्तुओं को खरीदने के लिए प्राया अपने पास रखे रुपयों का उप्योग करते हैं। जिनने हम कुछ समय बाद ब्याज सहीत लोटाते हैं। यह ब्याज हम बैंक के पैसों को उप्योग करने के बदले में किराय की तरह कुछ समय के अंतराल में मूल राशी के साथ चुकाते हैं। इस तरह किसी संस्था या व्यक्ति के उधार से जहां एक व्यक्ति को अपनी आवशक्ता की चीजे मिल जाती हैं। वही दुकानदार की कुछ चीजें बजार में ग्राहकों को रिण सुविधा देने पर बिक जाती हैं। यह व्यवस्था ग्राहक और दुकानदार दोनों के लिए तातकाली खित साधने में सहायक होती हैं। रिण की सुविधा एक और हमें अपनी आवशक्ता आय संपत्यों में व्रिद्धी के अवसर प्रदान करती हैं। वहीं दूसरी ओर यह कई लोगों को रिण के बोज में जकड भी लेती हैं। रिण की शर्तें। रिण की परिस्थितियों को समझने के लिए रिण की शर्ते समझना जरूरी हो जाता है। हर रिण में ब्याज की दर निश्शित कर दी जाती हैं। जिसे कर्जदार मूल रकम के साथ अदा करता है। इसके अलावा उधार दाता कोई भी चीज गिर्वी रखने की मांग कर सकता है। ये ऐसी संपत्ती है जिसका मालिक कर्जदार है। जैसे भूमी, इमारत, गाड़ी, पशु, बैंकों में पूंजी और इसका इस्तमाल वह उधार दाता को गैरंटी देने के रूप में करता है। जब तक कि रिण का भुकता नहीं हो जाता। यदि कर्जदार उधार वापस नहीं कर पाता, तो उधार दाता को भुकतान प्राप्ती के लिए संपत्ती को बेचने का अधिकार होता है।